चुडैल मा की ममता बचाओ, बचाओ भया खबरा नहीं मेहन, ये तो बस थोड़ी सी बिजली ही है जब से माबाबा कहे हैं, मुझे बहुत डर लगता है भया राजू और सोम्या, दोनों ही अपने बड़े घर में छिपे बैठे हुए थे तेज तेज बिजली चमक रही थी, जिसकी वज़े से सोम्या बहुत डर रही थी उनके माबाब अब इस दुनिया में नहीं थे ऐसे में दो छोटे छोटे बच्चे ही करोणों की संपत्ति के मालिक थे लेकिन ये सब गाउं के कुछ बुरे लोगों से जेला नहीं गया और उसी दिन वो सभी मिलकर बच्चों के घर में गुसाए वाह, इस घर में तो हर एक चीज नायाब है चलो भाईयों, आदा आदा इस संपत्ति को बाट लेते हैं सही का, अब जब वो धोनों पत्ति पत्ति यहां हैं ही नहीं तो इस संपत्ति को हमी तो हर भेंगे वो सभी आदमी बच्चों को घर से निकाल कर उस जगह को हरपने आये थे बिजली से डरे हुए बच्चों ने उनकी ये बाते सुन ली जिसकी वज़े से वो और भी ज़्यादा डर गए भैया, अब क्या ये सब हमारी घर में रहेंगे? पदा नहीं, ये लोग पुरे हैं, ये घर हमारा है हम इन्हें इसमें नहीं रहने देंगे दोनों बच्चे ऐसे ही बाते करने लगे कि तब ही उनकी आवाज एक आदमी ने सुन ली और वो ज़ाक कर उन्हें देखने लगा बच्चे सुफे के पीछे थे अरे, यहां पर ये चिलकुट बैठे हुएं, इनका क्या करना है? उस आदमी ने उन बच्चों को वहां से निकाल लिया बच्चे बहुत ज़ादा घबराई हुए थे और गाम वाले उन्हें डरावनी नजरों से देख रहे थे हाँ, तो तुम दोनों खुद ही यहां से चले जाओगे या मुझ से कष्ट करवाना चाहते हो? हम यहां से कहने जाएंगे यह हमारा घर है, हम यही रहेंगे क्या बोला तू? तेरा घर है? यही बोला ना? चल निकल वरना तुम्हें भी तुम्हारे माबाप के पास ही पहुँचा दूँगा नहीं, हम नहीं जाएंगे तुम लोग बुरे हो, तुम यहां से जाओगे राजू की बात सुनकर अब उस आदमी को और घुसा आया और उसने उसका कॉलर पकड़कर उसे उपर उठा लिया अपने भाई के साथ ऐसे होता देख, सौम्हें डर गई और वो जोर जोर से रूनी लगी भाईया, छोड़ो मेरे राजू भाई को बच्ची खूब चिला रहे थी लेकिन उन हैवानों पर कुछ भी असर नहीं हो रहा था वो बस राजू को फेक नहीं वाला था कि तभी जूर से बिजली चमकी और दर्वाजे पर उन्हें एक औरत की पच्चाई सी नजर आई कौन? कौन है वाँ? उस आदमी ने काफी बाहर पूछा लेकिन कोई जवाब नहीं आया फिर उसने एक आदमी को बाहर देखने को बोला कौन है याँ? कौन है याँ? उस आदमी की आवाज सुनकर बाखी के आदमी भी आये लेकिन वो भी अंदर लोटकर नहीं गए अंत में जिस आदमी ने राजु को पकड़ा हुआ था वही बाहर देखने को आया और उसके होश ओड़े उसके सभी साथी मर चुके थी और वहाँ पर एक चोड़ैल खड़ी हुई थी सीमा ने ऐसी बोलकर उस आदमी का भी पेट अपने नाखुनों से फाड़ डाला और उसके बाद वो उन सभी आदमीों को खाकर अंदर इंसानी रूप में बच्चों के पास आई बच्चे उससे डर रहे थे अरे अरे मुझसे डरो नहीं बच्चों सीमा के आजाने से बच्चों का डर थोड़ा कम हो गया सीमा ने घर की सभी लाइट्स जलाई और उसके आजाने से सारा घर रोशन हो गया उसके बाद सीमा ने बच्चों के लिए खाना बनाया और उन्हें खिलाया बच्चों को खिलाते हुए सीमा मन ही मन में सोचने लगी कितने प्यारे बच्चे हैं मुझे याद है जब मेरी मौत हुई थी तो मेरे बच्चों को ऐसे ही जमाने ने मार डाला था तब तो मैं कुछ नहीं कर पाई थी लेकिन मुझे इन बच्चों में अपने बच्चों की ही जलक दिख रही है मैं इने कुछ नहीं होने दूंगी बले ही ये मेरा खोन नहीं है लेकिन पता नहीं क्यूं मुझे इनसे अपना पन महसूस हो रहा है खाना बहुत अच्छा था अब हम सोने जा रहे हैं आपका शुक्रिया बच्चे अभी सीमा से ज़्यादा घुले मिले नहीं थे सीमा भी ये समझ रही थी बच्चे कमरे में जाकर सो गए जिसके बाद सीमा ने करके सभी कामों को निप्टाया ऐसे ही अगली सुबा अरे अरे क्या हुआ मेरे बच्चे को सोम्या ने मेरी कार ढोड़ दी अरे नहीं कोई बात नहीं मैं अपने राजुक को नहीं कार दिलवा कर ले आऊंगी क्या सजमी ये ये मेरी तो नहीं कार आएगी हाँ बस आपी तो ज़्यादा खासे और मैं अपनी सोम्या को भी नए खिलोने दिलवाओंगी ये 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 मुझे भी नए गुडिया मिलेगी ये अपने बच्चों की खुशी देखकर सीमा भी बहुत ज़्यादा खुश होने लगी वो ने खिलोने दिलवा कर लाई और फिर उनके लिए खाना भी बनाया ऐसे ही अब बच्चों को सीमा से लगाव हो चुका था और वो से सीमा मा बुलाते थे सीमा मा आज हमें कहीं घुमाने ले चलो ना नहीं बेटा हम आज कहीं नहीं जा पाएंगे बच्चों की जित को सीमा मना नहीं कर पाई और वो उने पार्क में घुमाने ले आए जहाँ पर एक शरारती बच्चा राजू और सौम्या को सताने लगा मोटू ने सौम्या की गुडिया तोड़ने के लिए उसे पकड़ लिया कि तभी वहाँ पर सीमा आ गई ए मोटे क्यों मेरे बच्चों को सता रहा है ओ बेहन मेरे बच्चे को क्यों आखी दिखा रही हो और ये तो बच्चों का मसला है और आपके वीश में पढ़ रही हो देखो बेहन तुम भी एक औरत हो इसलिए इस्ज़त कर रही हूँ वरना मा की ममता को तो तुम जानती ही होगी अगर मुझे गुसा गया ना तो तुम हरा बेटा नहीं बचे का मेरे बच्चों का सामान दिलवाओ और दफा हो जाओ अपने इस शरार्ती बच्चे के साथ सीमा ने उस औरत को घूर घूर कर ही भखा दिया और अपने बच्चों का सामान भी उस मोटू से छीन लिया सीमा अपने बच्चों से बेहत प्यार करती थी वो कहीं पर भी उन्हें अकेला नहीं छोड़ती थी और हमेशा उनके लिए अपनी जान भी देने को तयार रहती थी ऐसे ही देखते ही देखते समय गुजर गया और अब दोनों ही बच्चे बड़े हो चुके थे आज तक सीमा ने उन्हें बहुत ही प्यार से पाला था ले राजू बेटा खाना खाकर काम पर जा अरे मा आज आफिस मुझे जल्दी जाना था आप क्यों ये खाना वाना ले आई मेरा बच्चा कितनी मेहनद से काम करता है ले बेटा दोनी वाले अपनी मा के हाथों से ही खाकर चला जा मुझे सुकून मिल जाएगा राजू अपनी मा के बार बार कहने पर खाना खाने लगा उसे काम पर भी जाना था तो वहीं दूसी तरफ सौम्या घर में ही सीमा का हाथ बटा रही थी कि तबी सौम्या को सीमा के कमरे में मांस का टुकडा मिला मांस का टुकडा? वो भी हमारे घर में? सौमया ने जैसे ही अपनी मा के पलंग के नीचे जहांक कर देखा तो उसे वहाँ पर किसी जानवर के जैसी मास के टुकड़े के आकरती दिखाए दी जिसको देखकर वो चिला पड़ी मा, मा भाया राजू और सीमा दोनों एक साथ जल्दी से भागते हुए आए क्या हुआ सौमया भाया इसके इसके नीचे देखो राजू ने भी पलंग के नीचे देखा यहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदगी थी और मास की हीक भी आ रही थी यह सब क्या है मा यह आपके कमरे में कैसे आया वो यह वो वो बस आपकी सबान इतनी लडखना क्यों रही है कहिए आप ही तो नहीं खाती है अपने बच्चों की शक भरी नजरों से बचना अब सीमा के लिए मुश्किल था सालों से उसने जो रूप अपना छेपाया हुआ था आज उसे वो अपने बच्चों के सामने लाना पड़ा और वो अपने चुड़ैल रूप में आ ले देखो बच्चो मैं वो नहीं हो जो तुम समझते हो लेकिन हाँ मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ एक माह के जितना या उससे भी ज़्यादा चुड़ैल भाया यह तो एक चुड़ैल है हाँ माब अभी तक के हिस एक चुड़ैल की साथ थी तु डर्मत क्यों आई हो यहाँ और क्यों अभी तक हमारे साथ रह रह रही थी मेरे बच्चों मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ तुम्हारी लालन पालन के लिए ही मैं तुम्हारी साथ थी नहीं चाहिए हमें किसी चुडैल का साथ चले जाओ यहां से एक चुडैल और इनसान के बीच में कभी कोई रिष्टा नहीं हो सकता है सौम्या की बाद सीमा के दिल पर लगी उसकी बात में सचाही थी चुडैल और इनसानों का जिंदगी भर का मेल होना मुश्किल था इसलिए दिल पर पत्थर रख सीमा वहां से गायब हो गई दोनों बचे बस उसे देखते रह गे उस दिन के बाद फिर कभी सीमा उनकी तहलीज पर नहीं आई और दोनों बहन और दोनों बहन भाई एक साथ रहने लगे